हेलो गाईज, स्वागत है आप सब लोग का माई यूट्यूब चैनल और आज हम डिस्कस करेंगे 20 इंपॉर्टेंट कोश्चिन्स जो इंटरनेशनल बायोडिवर्सटी कर्मेंशन्स एंड इयर पलूशन कंट्रोल उससे संबंदेत हैं तो हम स्टार्ट करते कोश्चिन नंब फर्स्ट से वाट इस ट्रू अबाउट दी यू एन एफ सी सी इसका क्या फुल फार्म होता है कितने लोग है इसमें बहुत सारी इसके बारें बात हैं देखिए पहले स्टेंड कर रहा है कि इस टेंड फार दी उनाइटे नेशन फ्रेमबर्ग कन्विंशन अन क्लाइमेट इसकी फुल फार्म होती है दूसरे में बात कर रहा है कि इस पर नाइंटी सेविन मेंबर्स मतलब यह जो पूरा आर्गिनाइशन है इसकी एक सो सतानवे देश जो है वह मेंबर से थार्ड में बोला है कि इस परेंट ट्रीटी आफ पैरिस क्लाइमेंट चेंज एग्रीमेट यह अपने आम एक अने दर मतलब कांफरेंस है उसके आज जो 2015 में हुई थी इसकी पैरेंट ट्रीटी है इसकी पैरेंट ट्रीटी आफ कोईटो प्रोटोकाल उन्यों सथान प्रोटोकाल का भी पैरेंट ट्रीटी है और इसका फूल फॉर्म यह होता है युनाइट नेशन फ्रेंबर कंविंशन अंग्लाइमेट चेंज और आज की टाइम में इसकी जो मिंबर का पार्ट नर्स जो है वो 197 है तो काईज यहां पर जो करेक्ट अंसर है वही यह सभी ब प्रोग्राम है इसका क्या एम है तो गाइज इसका जो एम है बहुत पर बात करना है पहला है आप सेने में टू कीप ग्लोबल आइबरेस टंपरेचर राइस दिस सेंचुरी विल ब्लो टू डिग्री सेंटिग्रेट की जो पैरिस में क्लाइमेट चेंज अग्रिमेंट रही है कि बूख कहीं ना करीं दो डिग्री सेंटिग्रेट से ही कम रहे है दूसरे में कहरे है तू डॉल एफ ऐफर्स तो लिम्ट निट टेंपरेचर इंक्रीज एवन फादर टू 1.5 डिग्री सेंटिग्रेट अबब भी प्रिंडेस्ट्रियल लेवल में टंपरेचर देंगे उससे ज़्यादे नहीं ठीक है और सी मतलब बहुत और करेक्ट यह दोनों बातें साही हैं कि दोनों बातें परेश्क्लाइमेट चेंज अग्रीमेंट में ठीक है गाइस नेक्ट कोशन में बात करते हैं कोशन नमबर तीन इसमें बात है कि वाट इस ट्रू अबाउड थी पंच मड़ी या सत्पुरा टाइगर रेजर्ब के बारे में तो देखिए इसके बारे में तीन स्टेटमेंट हैं कि इट डिकलेड बाइस्फिर रेजर्ब इन 1999 में इस टाइकर डिकलेड ही टा और अर्चार में होते हैं इक जोटब सिसमाल गोणा यह होते हैं चोड़े से स्माल प्लांट के बहुती बूटीफुल जो कि मोनो काट को भी लॉग करते हैं और यह डिकोरेशन आफ या पिसाधी कुछ कंश्टम छोटे उन्पी हमें इंकर स्वर्प्राट करने में काम आते हैं तो यह बाते हैं जो हैं पंच मली के बारे म में due to meeting of rare species of orchids वहां में लगई थी उसकी वज़े चर्चा में रहा था और 1999 में ये बाइस पर रिजर्ब बना था और 2019 में ये फ्रेमस हुआ था ठीक है due to सब्सक्राइब करा गया था तो करेक्ट आंसर का इस डी है क्योंकि यह बात है सब अबाउट दी पंचमुली टाइगर रिजर्ब के बारे में ठीक है रत्पुरा लिखा है सब पूरा टाइगर रिजर्ब हो गया इस नेस्ट कोशन में बात करते हैं कि इन बिचादी और बाटर राष्ट एसोफर की में जाता है इस तरह कि स्मॉग बनता है मगर कार्म नोच्ट जो आता हूँ डारेक्ट ली किसी बायमास्कि जो ब्रेकडाउन होता है मतलब उसके बद्निंग से निकलता है तो यह जो है डारेक्ट ली जो है प्राइम्री एर प्लूटेंट बागी जो हे से किंडि नहीं इसमें किन डिन्स कहसरें नहीं है नहीं तो इसमें कितने अर्टेकिल्स है तुष में आपकुली का नंबर जो है वो 42 है ठीक है देहां एकना यह से काफी important question है यह उसके बाद हम बात करते हैं question number 6 पे कि who for the first time gave the definition of integrated control अपने आमें प्रोग्राम होता है कि IPM ठीक है Integrative patient management तो integrated control की जो definition थी सबसे पहले किस ने दी ती यह definition थी इस तन ने 1959 में ठीक है इसके बाद question number 7 में हम बात करते हैं कि the use of spore-bearing bacteria was first made for controlling spore-bearing to farming bacteria है उसका जो use control करने के लिए वो सबसे पहले किस ने किया था pulse beetle को control करने में यह होता है यह fruit fly यह Japanese beetle larvae यह फिर mosquito larvae तो यह यह हुज हुआ था पहली बार Japanese beetle larvae के case में ठीक है next question में बात कर रहे हैं कि बिचादी following larvicidal fishes are used in biological control biological control में कौन सी larvicidal fish use करी जाती है तो गई जिसका correct answer जो है वो answer आपका D टीनो फेरेंगो डॉन एडीला यह जो फिस होती एक larvicidal fish है लार्विसाइडल को फिस का मतलब यह दूसरे जो हमारे animals होते हैं उनकी larvae को kill कर देती है तो इस तरीके से it helps in the biological control love और इस तरीके समारी किराप्स को damage होने से बचा लेती है नेक्ट कुछन में कह रहा है कि वीचादी following is called ecological management क्या चीज होती है biological control को ecological कहते हैं या cultural कहते हैं या integrated paste management को कहते हैं या सभी को कहते हैं तो guys 19 का जो answer है वो भी है जो cultural control होता है उसे ecological management बोलते हैं आपने देखा होगा ecological और cultural एक ही बात होती है अगा नेक्ट पॉइंट काफी जनरल से question है यह कि आप में सुना होगा बहुत ही फेमस केस है 1984 में दी बोपाल गैस ट्रेजटी हुई थी बोपाल में महदेपद्दस की चुक्राइब है बहां पर तो कौन सी गैस के रिलीज होने से हुई थी तो यह गैस थी आपकी मिथाइल आइसुसाइनाइड जिस ओर पर में बोलते हैं तो उइस सिए वीड के साथ और आइस के साथ जो भी हमारी में कराफ जिसने फार्मिस रिए अपनि homelessness के साथ जो कराब होती दूसरे उस किराव में जो तुसरे घास के पाउदे निकल आते जो हमारी क्राप को ढूंगञाने करते हार एक तरीके से हमारे में क्राप से कंप्रीट करते हैं लाइड के लिए के सब्सक्राइब यडिजिज की लिए स्वेस के लिए 2-4-D-Paratheon-Texophene ठीक है तो गाई इसमें हर्विसाइट आपने सुना होगा 2-4-D जो कि सिंथेटिक हमार जो प्लांट हार्मोन होते हैं आग जिन उस कैटा के लिए का है बट सिंथेटिक है यह ठीक है लैब सिंथेटिक हर्मोन है जिसे हम बोलते हैं 2-4-D 2-4-D-Clorofenoxy-acid इसका पूरा नाम होता है और यह हर्विसाइट की फार्में यूज करा जाता है आप देखिए एक बात और आगे बता दू जो हर्विसाइट होते हैं और 2-4-D उन हर्विसाइट को कैसे करके किल करता है क्यों आप 16-14 जो है वो डाइकॉट है टाइकाट मतलब होता है जिनकी पत्य है चाडी वाली होती है ब्राइड लीफ प्लांट जो है ठीक है और जो हर्भी साइड होते हैं वो अपने हर्प को किल करते हैं बाई ब्लॉकिंग देर फोटोसंथेस्स और फोटोसंथेजिस में पुछ और फोटो सिस्टम सेकिंड होता है उसे ब्लॉक कर देते हैं और फोटो सिस्टम सेकिंड के ब्लॉक करने का रीजिन यह होता है कि फोटो सिंथेसी के दौरान जो आक्सिजन निकलती है वो फोटो सिस्टम सेकिंड का काम होता है जब फोटो सिस्टम सेकिंड ब्लॉक हो जाता ह दूर ऊक्सिजन था थे टूर उस बार को निकलने कीumuz बंद हो जाती जब आस्टिन निकलने की प्राइसज के प्राइस की प्लैंट Google फालॉब में कि भी चादी फालूओंगी जाल्मोस्ट नॉन टॉक्सिक टुई इंसेक्ट बट्स मतलब देखिए एक इंसेक्ट है एनिमल्स और दुसरा बर्ट से भोभी एनिमल्स हैं मगर इंसेक्ट इन वर्टिप्रेट और वर्टिप्रेट से तो ऐसा केमिकल बताई इसमें जो इंस में बात करते हैं भेजादी फालुओंगी जिए मोड्टॉक्सिक यह कुछ कंई होते हैं तो दोजो टॉक्सिक होता है आयज होता है खेलं द्यान रखिया श्मों यहां खञेटी नरी निश्ट कोईजन 40 में हम बात करते हैं पिजादी फालूविए नाट इंक्लूड इंदी लिस्ट आप क्रेटेरिया आफ एयर प्लूटेंट मतलब एक जो एयर केर प्लूटेंट होने का जो क्रेटेरिया आए केमिकल्स के लिए इन चार में से कौन उसक्रेटरियां फिट नही नहीं फिट होता है सिंपल चिपादर स्योट्विग एस और स्योट्वा बहुत साला इंप्स के लिए फोडो सिंथिस्ट बहतर होगा तो उसे ज्यादे अधर क्रेटिवीटी होगी ठीक है तो बाकिछी और लैड जो है वह आपके पलूटेंट हैं मगर स्योट्व प्लूट फोडो संथेजिस की बात करते हैं जब ठीक एक आरगेनिक फोडो संथेजिस होती है तो उसमें एस्टूस अजे सलफर प्रोवाइड करता है जो केमिक अपना फूड मर्टीकर बनाने के लिए कुछ ऐसे बैक्टरिया होते हैं कि मों संथेटिव बैक्टरिया उनके काम आता है है और यह एर प्रोटेंट नहीं है क्योंकि यह यह में पाजाता है तो बार प्रटक्लियाल बात करते हैं कि सी यो प्वर्णिं कावर मोमट म ऑक्सवाडिक्र ता एफेक्ट्स लंग्स आक्षियन कैरंग कैपासिटी आप बिलड लेवर या ना अब देखिए यह होता है वह हमोगलोविन से बहुत और अच्छा रिलेशन से रखता है मतलब अच्छा मतलब बहुत ज़्याद इसकी एफिनिटी होती है और जब किसी को स्यूप वाइज निग हमारी बॉड़ी की पार्ट तक लेजाने काम करता है जब स्यूप वाजिनिंग का मतलब होता है कि आपने अपने आप में पलूटेंट है वट किस लेवरी कंडिशन कंसंट्रेशन एकिस कौन सामाउंट है कितना इमाउंट आग जो जो हमारी एर होती है आप में कितना इलाउड है मतलब उसना चल सकता है अब 2.20 पीपीम अब 2.12 पीपीम में आप 2.06 पीपीम तो करेक्ट आंसर गाई जो यहां पे है वो आपका है 0.06 पीपीम की जो कंसंट्रेशन होती वो वैलेड होती मतलब उससे कोई प्रावलम नहीं है खास नेक्ट कुछ साथ एरो सॉल्ष पट्ट कोता है उनके जो पार्टिक्लिट को पार्टिकलर में पार्टिकलर मेकाय कोल डस नहीं आता है कि यह सब आपके soir में में मैक什么 हो ये मागा मगर जो लेड है वो आपका कहां सी मिक्स हो पाईगा ठीक है यह तो गाई एडिस्ट में करेक्ट आंसर जो है आपका सी ठीक है लेड और सिकेंड के दो कोशन है नाइंटीन और टूइंटीन इस देख लेते हैं बीचादी फालोगी इस नाट इंक्लूडिन दी हजाडस एर प एक्सप्रिमेंट करते हैं तो इसमें सबसे इंपार्टन जो अंसर होगा वो क्या हो सकता है तो इसमें करेक्ट आंसर यह तीनों जो है ठीक है तो गाइज करेक्ट आंसर जो आपका इसमें बात करा है कि नाट इंक्रूड़ इडिए नाट हजार ड़स नहीं क्योंकि यह में इतना जल्दी यह मिक्स नहीं हो वाकि यह जो होते हैं तब गाइस की फार्म में होते हैं और जहां इनकी बॉड़ी में हमारी कंसेंटरि तो वो कहां से आएंगे मतलब मैं कोशन दूसरा बता रहा हूं कि हुमन्स और एक्सपोज टू बोलाटाइल आरगेनिक केमिकल्स जिनने वी ओसी बोला जाता है वो हीमन जिन से एक्सपोज होगा तो वो कहां से आएंगे देखिए इस तरीके से आपने 20 कोशन आपने पढ़े हैं और यह कंप्लीट होती है स्रीज इसी के साथ आपका थैंक्यू बेरे मच बोलाँ